एक भाई साहब थोड़ा इधर हो इधर रहना।
हो गया एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट। राम राम भाई सारे दर्शकों ने फ़िलहाल रावतसर में हाँ और जो राजू पंजाबी जी है उनके गुरुजी हमारे साथ में हैं इन तब बात करांगे भाई जो राजू पंजाबी जी ने है इतने बड़े जो मुकाम हासिल कराया है तो क्या उनका अहम रोल रहा और कब से उन्हें स्टार्ट किया? नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
सर क्या कहना चाहोगे सर राजू पंजाबी एक बहुत बड़े सिंगर थे बहुत बड़ा नाम था उनका आपको उनके गुरु रहे किस तरह की उनकी बचपन में उनका रहा?
राजू का घर आपने देख ही लिया और राजू बहुत ही संघर्षपूर्ण जीवन में से निकला हुआ एक हीरा था जिसकी चमक कभी बाकी थी, लेकिन वो चमक उसकी ख़त्म हो गई। आज इतनी छोटी उम्र में चले जाना विश्वास ही नहीं होता। और लोग कहते हैं कि ईश्वर करते हैं जो सही करते हैं, लेकिन आज कहने को मन कर रहा है ईश्वर से भी गलती हो गई। इतनी बड़ी सेलिब्रिटी इस प्रकार से छोटी सी बीमारी की वजह से चली जाए, आश्चर्य होता है। राजू मेरे पास, मैं यहाँ अध्यापक था और मेरे पास वो दस साल की उम्र में आया था, क्योंकि उसकी एक बड़ी बहन थी, उसकी शादी पंजाब में की गई थी और वो मूक बधिर थी, बहन जो थी ना मूक बधिर थी, बोल नहीं सकती थी, सुन नहीं सकती थी।
जी।
तो उसका दुभाषिया मान लो, उसका सहायक बना करके इस बच्चे को साथ में भेज दिया था। तो मेरी बहन के इशारे ससुराल वालों को बता देंगे, उनकी बात बहन को समझा देगा, इस प्रकार से, क्योंकि वो ट्रेंड हो गया था अपनी बहन के साथ रह करके। और वो पंजाब में रहने की वजह से पंजाबी बोलना सीख गया था, सिर्फ पंजाबी, अपनी मातृभाषा राजस्थानी भूल गया था।
जी। हम्म।
और जब वो वापस आया यहाँ दस साल की उम्र में, तब तक वो स्कूल भी नहीं गया था।
जी।
तो एक दिन रात को वो गाना गा रहा था कहीं जागरण में, एक भजन गाया था उसने, और मैं मेरी छत पर सोया हुआ था। तो दूसरे दिन मैं स्कूल आकर के मेरे साथी अध्यापकों को कहा कि यार आपके उधर की बास की तरफ से, आपकी उस बस्ती की तरफ से एक बड़ी महीन, बड़ी सुंदर आवाज़ में बच्चा गा रहा था,
जी।
और वो यार मेरे को चाहिए, क्योंकि मुझे भी संगीत में दिलचस्पी है।
सर राजू की अगर बात करा तो पहले उन्होंने कोई सॉन्ग्स जो राजस्थानी में है वो भी गाए हैं सर?
भाई साइलेंट कर लिया आपने।
राजस्थानी के भी उन्होंने गाए थे। दरअसल विधिवत ट्रेनिंग ली थी राजू ने शास्त्रीय संगीत की।
जी।
ये सामने वाले कमरे में उनके गुरुजी यहाँ दनिया सर नाम से गांव है, बिल्कुल पल्लू के आसपास बरानी गांव है, वहाँ एक राजा राम जी नाम से बड़े छुपी हुई प्रतिभा हैं और उनके चले बड़े आगे बढ़े हैं संगीत के क्षेत्र में।
जी।
उनसे बाकायदा ट्रेनिंग ली शास्त्रीय संगीत की।
जी।
उनसे ट्रेनिंग लेने के बाद वो सुगम संगीत में और लोकगीत गाने में और इधर गए। हम लोगों ने राय, राय दी कि पक्का राग आजकल कौन सुनता है, राजू भाई तू कहीं आगे बढ़।
जी।
तो हम लोग उसको भजन और गीत लिख करके देते। मैं लिखता था, मैं लेखक हूँ, मेरी बीस किताबें छपी हैं। और मेरे को वीडियो वाडियो में एक्टिंग भी कर लेता हूँ।
जी।
आगे रख लियो गला ना कर लियो।
तो उनको कवि सम्मेलनों में भी मैं जाता हूँ।
आगे कर लियो यार आपने।
तो मैंने उनको राय दी थी कि भाई तो लोकगीत भी गाया कर। तो फिर उसने
सर हरियाणवी इंडस्ट्री की अगर बात करा तो राजू पंजाबी ने कब कदम रखा जी?
आपने सुना कम है क्या? वो कर है।
अभी कुछ साल पहले ही वो गए थे यहाँ, पहले तो
मैं तो भाई मैं ऊपर ही हूँ यार कमाल हो यार। नीचे ही हूँ यार पीछे हूँ और बता करता हूँ
बैठ जाओ भाई।
बठिंडा गए,
तेरे कन पीछे होना रही है ये।
हम्म हम्म हम्म।
पहले तो वो बठिंडा गए और वहाँ उन्होंने बाकायदा ये म्यूज़िक की ट्रेनिंग ली कीबोर्ड पर, जैसे भी आजकल संगीत कंप्यूटर पर चलता है।
जी। जी। जी।
और उसके बाद उन्होंने स्टूडियो खोला ऐलनाबाद, ये हरियाणा पड़ता है।
जी। हम्म।
ऐलनाबाद से वापस फिर यहाँ रावतसर में आ गए और उसके बाद जब हिसार गए ना, तो हिसार जाकर के एकदम हरियाणा के ही बन के रह गए।
हम्म।
हरियाणा की चाल ढाल, बोली और सारी बात उनकी लहजे में, उनकी शैली में, बोलने में हरियाणवी भाषा का ही पुट रहता था। और वहाँ उन्होंने कुछ जो गीत गाए, सबसे बड़ी बात वो उनका पहला गीत जो आया था सैंडल या सॉलिड बॉडी या छोरी देसी देसी ना करया कर छोरी रहे, तो ये इन गीतों की वजह से वो पूरे उत्तर भारत में पॉपुलर हो गया था।
जी। जी।
हमें बड़ा इस बात का गुमेज रहता था, बड़ा सम्मान मिलता था हम लोगों को कि राजू आपका शिष्य है और उसने कितनी चढ़ाई करी है।
जी।
और आज भी जब देखते हैं पूरे चैनल सारे यूट्यूब पर इस पर उन्हीं की चर्चा कर रहे हैं, तो हमें बड़ा अच्छा लगता था। लेकिन अफसोस ये है कि उसकी उम्र बहुत थोड़ी रही।
छत्तीस की उम्र में इतने इतना बड़ा नाम जो राजू पंजाबी जी ने कमाया है, तो बहुत सारे सिंगर्स हमने देखे हैं। एक उनकी जो गायन थी और जो एक लेखक के तौर पर दोनों जो बेतौर जो काम करया करता हरियाणवी इंडस्ट्री में, अगर हम उनका स्वभाव की बात करें तो कैसा रहा उनका?
हाँ, बड़ा अच्छा रहा भाई राजस्थानी होकर के। देखो तीन चीज़ें, जंपल वो राजस्थान का है, मूल रूप से मारवाड़ी था, उसका परिवार में सब लोग मारवाड़ी बोलते थे, और वो पंजाबी नाम उसका, उसके नाम के साथ पंजाबी, ये शब्द मैं नहीं दिया था, उसका नाम मैं नहीं रखा था राजू पंजाबी, क्योंकि वो राजू पंजाबी में ही बात करता था।
हम्म। जी। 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 जी।
बहन के ससुराल में रहने की वजह से पंजाबी बोलता था, मातृभाषा उसकी राजस्थानी थी, लेकिन अपनाई उसने हरियाणवी, और हरियाणवी का बन के रह गया और उसने हरियाणवी में वो झंडे गाड़ दिए सफलता के।
जी। जी।
लेकिन सफलता उसको रास ना आ सकी, वो शिखर पर तो पहुंच गया लेकिन ज़्यादा दिन रह नहीं पाया।
पं, पंजाबी नाम क्यों दिया गया सर उनको? पंजाबी नाम क्यों दिया?
मैंने पंजाबी नाम इसलिए दिया कि वो पंजाबी ही बोलता था।
जी।
जब तक वो दस साल का बच्चा था, अपनी बहन के ससुराल से यहाँ आया, हमारे स्कूल में आया, टच में हमारे रहा। हमने एक प्राइवेट स्कूल में, एक हमारे मित्र हैं रघुवीर सिंह चौधरी, उनका स्कूल है, उनको कहा यार ये देखने में बड़ा लगता है, आज तक किसी स्कूल में गया ही नहीं।
रघुवीर तरड़ जी।
रघुवीर सिंह तर्ड, हाँ, आज तक किसी स्कूल में गया नहीं यार, इसको पढ़ाना है यार, क्योंकि पढ़ाई तो हमेशा चाहिए ना।
तरड़ एम सी एम के।
जी।
तो वो बोले यार इसको पहली में बिठाएंगे तो भेड़ों में ऊँट दिखेगा। तो फिर उन्होंने सीधा पाँचवीं में लगा के और दसवीं करवाई, बारहवीं भी करवाई। और मेरे साथ स्काउट के कैंपों में जाया करता था राजू, उनके स्कूल से जाता था और वहाँ उसने अच्छी नागरिकता सीखी, सब बनाई।
सर एक बात और बताइए, आपने इतनी प्रैक्टिस कराई, इतनी मेहनत, कितना टाइम गुजारा होगा उसके ऊपर? सुर ताल की बात कर ले, आवाज की बात कर ले, बड़ा धनी था, कितना टाइम बिताया होगा?
आवाज़ उसकी पहले दिन से ही अच्छी थी।
पहले दिन से ही उसकी आवाज़ के लोग कायल थे। मैं साक्षरता के कैंपों में साक्षरता का अभियान चलता था यहाँ सन सतानवे अठानवे में, तब तो वो नौ दस साल का बच्चा था।
जी।
तो उसको लेकर के जाते तो उसके नाम से तब भी भीड़ इकट्ठी हो जाती थी कि एक बच्चा है वो बहुत बढ़िया साक्षरता का गीत गाता है, एक भजन गाता है, तो उसके नाम से लोग तब भी इकट्ठे हो जाते थे, उसको सुनने के लिए लोग आते थे।
जी।
लेकिन उसके पीछे घर की गरीबी थी, उस समय वो जल्दी कामयाब नहीं हो पाया और उस पर जिम्मेवारियाँ परिवार की बहुत आ गई थी। इस घर में मौतें बहुत हुई हैं, उसके ताऊ जी, उसकी दादी, उसकी माँ, उसके पिताजी, उसकी माता जी तो पीछे कोरोना में गुजर गए। तो परिवार में काफ़ी लोग जिम्मेवार लोग थे।
तो राजू जी कितने दिनों से बीमार थे जी?
चलो से राजू को बताते हैं कि दस ही दिन से बीमार थे, पीलिया था। पीलिया आम लोगों को हो जाता है, पीलिया में ऐसी कोई बड़ी बात नहीं, और बीच में ठीक होकर के आ भी गए थे, लेकिन फिर घर आने के बाद तबीयत फिर ख़राब होगी, फिर कहते हैं वापस उनको वहाँ एडमिट करवाया जिंदल हॉस्पिटल हिसार में, और फिर वहीं उन्होंने आज अंतिम सांस ली।
सर आप आपको कब पता लगा इस चीज़ का भाई?
इसका आज आज ही हमें पता लगा।
जी।
किसी ने यूं डरते डरते फ़ोन करके पूछा कि ऐसी बात की अफवाह उड़ रही है, क्योंकि ऐसी बात सच मानी नहीं जा सकती, लेकिन ऐसी बात उड़ती है तो सभी मित्र ये कहते हैं कि नहीं जी ऐसी बात झूठी नहीं होती।
जी जी।
जो उड़ती है ना ऐसी बात किसी के ऐसी सेलिब्रिटी के देहांत हो जाने की, तो मुझे तड़के सुबह छः बजे पता लग गया था।
तो ऐसे लगता भी नहीं था भाई चेहरे से भाई इस प्रकार से हो सकता है।
ये कोई उम्र थोड़ी है जी जाने की।
हष्ट पुष्ट थे बिल्कुल।
हाँ बिल्कुल हष्ट पुष्ट और हमेशा रियाज करते थे और तंदुरुस्त रहते थे, स्टेज पर डांस कर लेते थे। स्टेज पर जब
सर लास्ट में क्या कहना चाहोगे?
मैं यही कहना चाहता हूँ, ऐसी प्रतिभाएं कभी-कभी होती हैं। वो हमारे रावतसर की बगिया का एक फूल था, बड़ा सुंदर शानदार खुशबूदार फूल खिला था, लेकिन अभी उसकी खुशबू की महक घर घर गई नहीं थी, उससे पहले वो फूल नियति ने अपने हाथों से तोड़ लिया, मुरझा गया, खत्म हो गया।
जी।
वो दैदीप्यमान नक्षत्र था, लेकिन उसकी चमक अभी फैली नहीं थी, उससे पहले ही वो खत्म हो गया, भस्म हो गया।
मालिक ऐसा क्या करते हैं सर?
सर परिवार की पारिवारिक
बात करें सिद्धू मूसेवाले की बात करें, राजू पंजाबी की बात करें और हरियाणा में लक्ष्मी चंद की, बहुत जाट मेहर सिंह की, थोड़ी उम्र में मालिक के पास चले जाते हैं, क्या कारण होता है?
अब यही उम्र लिखवा के लाते हैं, इस पर के पीछे तो अध्यात्म है।
इतने इंटेलिजेंट,
उम्र उनकी होती ऐसी है, लोगों की नज़रें लग जाती होंगी, कुछ दुश्मन भी होते हैं ऐसे कलाकारों के बन जाते हैं, जैसे आपने सिद्धू का नाम लिया। तो खैर इसके साथ इसके तो सारे चहेते थे, कोई ऐसा नहीं था।
कम उम्र में कम उम्र में ज़्यादा उपलब्धि हासिल कर ली थी।
उपलब्धि हासिल कर ली तो ईश्वर को भी ज़रूरत पड़ती है, अपने तो अध्यात्म की बात ही कहें ऐसे लोगों की।
बिल्कुल अच्छे लोगों का चयन
पूरी दुनिया में डंका था, उसके बारे में क्या कहना चाहोगे?
बिल्कुल बिल्कुल, हमें बड़ा गुमेज, बड़ा मान था, स्वाभिमान था इस बात का कि हमारा शिष्य
वेस्ट कर दिया पसीना आ
राम कवि
इतना आगे बढ़ा।
लिया मैं माइक।
जी वो ये परिवार की आर्थिक स्थिति अभी वैसी है, आर्थिक स्थिति पे क्या कहना चाहोगे और क्या अपील करना चाहोगे मौके पर अब?
अब तो मैं नहीं कह सकता कि उतनी आज से पंद्रह साल बीस साल पहले जो स्थिति थी वो आज है, ऐसी नहीं। हमें तो बड़ी खुशी हुई, चैनल बोल रहे हैं कि वो दस से पंद्रह लाख रुपए गीत का लेता था और उसके पास संपत्ति है, लेकिन ये आर्थिक स्थितियाँ आती जाती रहती हैं। सेलिब्रिटी लोग जो होते हैं, बड़े लोग जो होते हैं, पैसा वैसा आता रहता है, वो खर्च भी करते रहते हैं, दान दक्षिणा। ये भी अपने मित्रों की सहायता करने लग गए थे, अपने अपने पैसे से मित्रों को मदद करते थे।
धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद, thank you.
धन्यवाद सर।
Okay.